दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको यहाँ पे सिखाने वाले हैं कि कैसे आप pattern लॉक को unlock कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चाहे वो किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में pattern लॉक लगा हुआ है, जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके किसी भी Oppo, Realme, Vivo, Xiaomi, Samsung कोई भी स्मार्टफोन हो, अगर उस स्मार्टफोन में जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे इस स्मार्टफोन में pattern लॉक लगा हुआ है, तो आपकी भी स्मार्टफोन में अगर pattern लॉक लगा हुआ है तो इस वीडियो के ज़रिए आप अपने फ़ोन के pattern लॉक को बहुत ही ईजी से और आसानी से unlock कर सकते हैं और यहाँ तक कि आप अपना डेटा भी बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस मेथड से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होने वाला है। तो चलिए बहुत ही छोटे से वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप pattern लॉक को unlock कर सकते हैं। सबसे पहले किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन हो, आपको क्या करना है कि बहुत बार इस तरीके से रिट्राई नहीं करना है। जैसा होता है अक्सर कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि याद करते हैं कि भाई मेरा pattern क्या है, मुझे याद नहीं आ रहा इस तरीके का, लेकिन आपको ये हमेशा नहीं करना है। चलिए अब जिन लोगों ने कर दिया उनका क्या है, निन्यानवे परसेंट केस में ऐसा देखा गया है कि वो लोग ट्राई करते ही करते हैं। कुछ इस तरीके का टाइमिंग यहाँ पे शो होने लगता है। अगर आप फॉरगेट करेंगे इसे तो आपको यहाँ पे मैसेज दिखेगा कि भाई आप इसको फॉरगेट नहीं कर सकते हैं, आपको सर्विस सेंटर में जाना होगा और वहाँ पे आपका डेटा भी डिलीट हो जाएगा। ये साफ मैसेज यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए, हम आज की इस वीडियो में आपको यही सिखाने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आपको क्या करना है, अब ये सारा चीज़ जब आपका ख़त्म हो जाए तो सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन को, जी हाँ दोस्तों, आपका कोई भी स्मार्टफोन हो, आपको सबसे पहले क्या करना है कि अपने फ़ोन को रीस्टार्ट नहीं, अपने फ़ोन को इस मेथड में आपको कम्प्लीटली टर्न ऑफ करना है। जी हाँ दोस्तों, आपके पास अगर रियलमी हो, ओप्पो हो, वीवो हो, किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन हो, तो आपको अपने स्मार्टफोन को कम्प्लीटली जो है यहाँ पे ऑफ कर देना है। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना स्मार्टफोन जो है कम्प्लीटली यहाँ पे टर्न ऑफ कर देना है। टर्न ऑफ होने से क्या होता है, टर्न ऑफ होने से आपके जितने सेटिंग्स है, जो भी चीज़ आपने मेथड ट्राई किया होगा, कुछ भी किया होगा, वो सारा यहाँ पे बंद हो जाएगा और रिमूव हो जाएगा। अभी देखिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को नॉर्मली तरीके से आपको ऑन करना है। ऐसा नहीं कि कोई वॉल्यूम डाउन वॉल्यूम अप वो वाला फीचर्स अभी हम यूज नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे आप आपको इसको नॉर्मली तरीके से जैसे आप ऑन करते हैं सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पे इसको ऑन करना है, ठीक है। ऑन करते ही यहाँ पे ओप्पो रियलमी आपका नाम आ जाएगा। अब एक चीज़ मैं आपको और बताने वाला हूँ कि आपके फ़ोन में सिम लगा हो या ना लगा हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। बहुत बार लोग अक्सर ऐसा करते हैं कि सिम कार्ड को निकाल देते हैं, तो कुछ कमेंट ऐसा भी आया कि सर हम लोग ज़रूरी नहीं कि सिम कार्ड को निकाल ही देते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो उसमें सिम को यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो सिम रहे या ना रहे इससे कोई लेना देना नहीं होता है। अब देखिए, जब भी आप अपने फ़ोन को ऑन करेंगे तो आपके सामने कुछ इसी तरीके का मैसेज आएगा, ठीक है। और हो सकता है कि बहुत लोगों का बहत्तर घंटे चौबीस घंटे के लिए फ़ोन जो है ब्लॉक भी हो जाता है, तो ऐसा भी सिचुएशन यहाँ पे हम लोगों ने देखा है। यहाँ पे आपका ना फिंगरप्रिंट काम करेगा ना फेस लॉक काम करेगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि अब देखिए ये password required when phone restart का मैसेज आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो जब ये मैसेज आपको दिख रहा है तब आपको यहाँ पे क्या करना है, इमरजेंसी के ऑप्शन में आपको जाके इसको रीसेट करना है, क्योंकि देखिए ऑफलाइन यही एक तरीका है जिससे आप अपने फ़ोन को घर बैठे unlock कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। उसके बाद यहाँ पे अब आपको क्या करना है, स्टार हैज़ एट डबल नाइन और हैज़ का प्रयोग करना है, ठीक है। इसका प्रयोग करना है, ये है इंजीनियर मोड। आप इसको देख के पहले ट्राई कीजिएगा कि ये आपके फ़ोन में ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। अब जब ये ओपन हो जाए तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ये देखिए हम आपको एक कोड प्रोवाइड करवा रहे हैं। इस कोड की मदद से आप अपने फ़ोन का सबसे पहले तो एफ आर पी आपको unlock करना है। इस कोड की मदद से आपको एफ आर पी unlock करना है, इस चीज़ को ध्यान दीजिए। इसलिए इस कोड को आप इस तरीके से पूरी तरीके से लिख लीजिए। अभी देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, इस कोड पे क्लिक करके यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है शेयर का, ठीक है। तो शेयर का ऑप्शन अभी आप अनेबल नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये जो है यहाँ पे ये फ़ोन लॉक है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, शेयर वाले ऑप्शन को यहाँ पे यूज़ नहीं करना। फिर से हम यहाँ पे कोड दे रहे हैं आपको, मैं आपको मल्टीपल टाइप के कोड दे रहा हूँ। ये कोड आप यूज़ कर सकते हैं, पहले वाला भी कोड यूज़ कर सकते हैं, दूसरे वाला भी यूज कर सकते हैं। ये कोड थोड़ा लंबा है लेकिन आप पहले वाला भी कोड यूज कर सकते हैं, ठीक है। और स्टार हैज शुरू में देखिए यहाँ पे स्टार हैज है, उसके बाद ये सारा कोड है, उसके बाद देखिए यहाँ पे ये हैज हैज लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, उसको एक बार आपको कॉल कर लेना है इस तरीके से। और जैसे ही आप ओके करेंगे नंबर यहाँ से आपका हो सकता है हाइड हो जाए, किसी किसी का नंबर हाइड भी हो सकता है, तो इसको आपको एक बार कर लेना है। अभी यहाँ पे हम इसको बंद करेंगे और स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज वाले ऑप्शन पे इस तरीके से क्लिक करके हम आ जाएंगे इंजीनियर मोड वाले ऑप्शन। जैसे ही हम इस ऑप्शन में आते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन आपको इसमें सेलेक्ट करना है मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले सेलेक्ट कुछ भी करना है तो मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अभी यहाँ पे जैसे ही आप मैनुअल टेस्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में चल जाना है जो कि है रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर। इसको आप इस तरीके से क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आपने इस रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर वाले ऑप्शन को क्लिक किया तो आप बैक चल जाइए। बैक के लिए नीचे वाले बटन को यूज करेंगे, बैक हम जाएंगे और यहाँ पे देखिए एरो का बैक का ऑप्शन है। अभी भी लॉक स्क्रीन हमारा सेम वैसे के वैसे है, लेकिन आप जब इसको स्वैप अप करेंगे तो पहले क्या था, password required when phone restart, लेकिन अब आ रहा है कि ड्रॉ unlock pattern. तो आप इसमें यहाँ पे बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिएगा कि हमारा जो रियल pattern है हम उसको यूज कर लेंगे, नहीं, आपको ये ट्राई बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी आपको डायरेक्टली इसी इमरजेंसी कॉल के ऑप्शन में जाकर स्टार है जेड डबल नाइन और हैज के फिर इसी ऑप्शन को आपको दबाना है और यहाँ पे जो मैनुअल टेस्ट वाला ऑप्शन है उसको आपको फिर से सेलेक्ट करना है। अब इस ऑप्शन को आपने जैसे ही सेलेक्ट किया तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सेकंड डिवाइस डिबगिंग का ऑप्शन है, यहीं पे sensor self test and calibration है और इस पर दो सेंसर है हमारे फ़ोन में। तो आपके सेंसर में हो सकता है तीन, चार, पाँच, छः मल्टीपल सेंसर हो सकते हैं, इसके लिए कोई इशू नहीं है। बस आपको यहाँ पे जितने भी सेंसर मिले आपको सबको क्लिक करना है वन बाय वन, लेकिन हमारा एक सेंसर यहाँ पे पास होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक सेंसर हमारा पास होना चाहिए तभी हम इसको यहाँ पे unlock कर पाएंगे, अगर नहीं होगा तो फिर हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो जैसे हमारा एक सेंसर पास एक सेंसर फेल हो गया, अब हम यहाँ पे बैक करेंगे। बैक करते हैं, क्या करेंगे, यहाँ पे हम चल जाएंगे सबसे नीचे वाला ऑप्शन में, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एम सेंसर। एम सेंसर हमारा जो है यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दिया और एम सेंसर ही हमारे पिन password pattern को unlock करने में मदद करता है। तो जैसे हमने यहाँ पे एम सेंसर पे क्लिक किया, then यहाँ पे हम क्या करेंगे, बैक वाले बटन को इस तरीके से करेंगे, फिर से यहाँ पे हम बैक करेंगे और अब हम आ गए इंजीनियर मोड वाले पेज पे। लेकिन अब जो इस बार हम यहाँ पे बैक करेंगे तो अब देखिए इंजीनियर कॉल वाला ऑप्शन आ गया और यहाँ पे इस एरो वाले बटन को इस तरीके से बैक करेंगे। बैक करते ही क्या आपने देखा कि हमारा फ़ोन सक्सेसफुली unlock हो गया। जी हाँ दोस्तों, सक्सेसफुली हमारा फ़ोन unlock हो चुका है। ये वीडियो मेरा बनाने का ये पर्पस है कि आप अपने घर में अपने स्मार्टफोन को unlock कर पाएंगे विदाउट डेटा लॉस के साथ। तो कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। कोई भी दिक्कत परेशानी होती है बिल्कुल बेझिझक कमेंट करें, ज्वाइन कर सकते हैं जिससे आप हमारे इंजीनियर से डायरेक्टली वीडियो कॉल के थ्रू बात कर सकते हैं और आपका फ़ोन unlock भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नए लोगों के लिए मैं खास तौर से बता रहा हूँ कि नए लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम Realme, Oppo, Vivo, Xiaomi, Samsung जितने भी स्मार्टफोन हैं सबके मोबाइल का लॉक हम बेझिझक unlock करते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and bye bye.